हेलो फ्रेंड्स वेल्कम तो यार यूट्यूब चैनल इंगलिश फैमिली 87 आप जीडा अपना नॉवल कीता सी ओलिवर ट्विस्ट ओस दे अपना ओलिवर ट्विस्ट अते फैगन दा क्रेक्टर स्केच्च आपकर चुकियां तेइस वीडियो दे विच्च अपा थर्ड अपना क्रेक्टर है ओ है क्रेक्टर स्केच्च आफ नैंसी इन अलिवर ट्विस्ट ओस नैंसी दा क्रेक्टर स्केच्च ए इडा है अप्प करन जारियां सो देको श्ताट कर दिया Nancy's character in the novel Oliver Twist is short but she plays an important role short character है होसदा but important role है होसदा इस अपना इस novel दे विच्च she is a young prostitute in Fagun's gang and lives with Bill Sykes Bill Sykes देना रहन दिया हो Fagun दी गैंग दे विच्च young prostitute मतलब वेशवा वेशवा हो जेडी की Bill Sykes देना प्यार कर दिया है Bill Sykes is her lover उसदा lover है है Nancy is a complicated character एक complicated character हो she lives in a world of crime मतलब crime दी दुनिया दे विच्च रहन दिया है with Fagun Still she has a sense of justice and kindness मतलब उसदे विच्च फिर भी justice दे kindness है यडियो है गी है Nancy wants to protect and help Oliver Oliver दी help करना चाहूं दिया है Whenever she looks at Oliver जदों भी हो Oliver दी मतलब वाल देख दी है She remembers her lost innocence मतलब अपनी यडी lost innocence हा उसदे वाल लो हो देख दी है मतलब अपना जो बदिया पन है जो खोच किया हो फैगंदे नार रहे के उसनों हो याद हो दै She defends Oliver when he is stolen from Mr. Brownlow's house जदों Oliver नो मतलब अपना जो ब्राउन लो है उसदेख करों मतलब stolen मतलब चक्क्या जान दा है ता ओदों भी ओह Oliver दी help पर येडी हो कर दिया है Defend कर दिया उसनों Oliver नो उसदा पक्ख लें दिया She yells at Fagun ओ Fagun दे उपर चिलाओं दी है कि क्यों मतलब Oliver नो जो अभी चक्क्या गया कि टनैप करे गया जा फिर आपके साग दिया Nancy again and again tries to save Oliver Oliver नो बचाओं दी कोशिश कर दिया बार बार Nancy tells Monk and Fagun's plan to those people who want to do good for Oliver जो Oliver ली बदिया करना चाओं दे Oliver दे पक दे विच ने उनना नो हो Fagun अते Monk's दा जड़ा जो भी plan ने Oliver दे खलाफ ओ साब को जो दस दी है She has no personal benefit in doing so एक अरंदे विच उस दा कोई personal benefit जो मतलब नहीं है का When Nancy hears Fagun and Monk's plotting मतलब सुनलन दी है Monk's अते Fagun दी Against Oliver Oliver दे खलाफ She tells Rose and Mr. Brown Rose दे मिस्टर ब्राउनलो नो दस दिन दिया जो मतलब Oliver दी मदद करना चाहूं देने हो Rose and Mr. Brownlow advises Nancy to leave Fagun's gang ओ सुनू अडवाइस दिन देने के Fagun's gang जड़ दे तू छड़ दे तू बदिया लड़की है And move abroad abroad मतलब बिदेश जाके मतलब उते रह Where she can live her old life जित्या अपनी old life है ये तू जी सकती है And live a better life जित्या जिन्दगी जी सकती है Nancy's loyalty to Sykes क्योंकि Sykes दे प्रती उस दी loyalty है To Sykes Prevents दे रोकना Prevents her From following the advice of Rose And Brownlow क्योंकि उस दी ये लोयल्टी है Sykes दे प्रती पे Sykes नारो प्यार कर दी है ओहो जेडी उस दी loyalty है उस नू रोक दी है मतलब जानतो बिदेश जानतो ओना जी अड़्वाइज मननन तो That proves wrong for her जेडी के उस दे ले Wrong मतलब अपा कैसा कर दे हैं के उस दे ले बदिया सिद्ध नहीं हुंदी At Fagans क्योंनी बदिया सिद्ध हुंदी At Fagans' provocation Fagans दे पड़का हुंदी Sykes kills Nancy by hitting the rod मतलब Rod नाल हो Nancy दा कतल कर दन्दै Sykes उस दे पड़का हुंदी Fagans उसनू पड़का दन्दै Sykes नू के Nancy दुश्मना नाल मिल गी As a child of street एक गलीरी मतलब बच्ची दी तौरते Nancy has been a thief and drinks a lot ओ मतलब चोरी कर दिया थे बहुत जादा मतलब शराब पी दिया है The narrator indicates that she is a prostitute जेड़ा राइटर है इशारा कर दे क्योंकि ये prostitute एक वेसव है She is considered bad by the society but she does not the best thing in the novel ओ मतलब society लही society जेड़ी उसनों bad समझी दिया है but she does the best thing in the novel पर इस novel दे बिचो की एक बदी जेड़ी गल्लहो कर दिया है when she gives her life to save Oliver जद Oliver नों बिचाओं दे लिया अपनी जिंदगी जेड़ी हो दे दन दिया है अपनी जिंदगी दा होते लादन दिया है Nancy's character proves that the basic human virtues cannot be eradicated मतलब जड़े इंसान दे विचे हुंदे ने ने अच्छान्या हुंदे ने उख़े भी खतम नहीं मतलब नहीं किते जा सकदिया Nancy is the only character in this novel who has bought good and evil Nancy का अकल्लही character है एस दे विचे novel दे विचे जिस दे विचे बुरान्या दे अच्छान्या दोनों ने Dickens uses his character as an argument for humanity humanity दी argument लही मतलब एक character दे यूज कीता गया Dickens ने argument मतलब के लोग चंगे भी हुंदे ने बुरे भी हुंदे ने मतलब अच्छान्या भी हुंदे ने बुरे दे विचे बुरे लोग का दे विचे भी अच्छान्या हुंदे ने एस चीज नो लेके Nancy's sacrifice of her life for Oliver shows that there is good in every human being जेडी मतलब Nancy ने Oliver दे लिया अपनी जान दिती ओ एस सावत कर दिया है कि हर एक human being दे विचे जेडे goods ने मतलब बदिया जड़ा उस दे विच फीलिंग्स हुंदिया ने ओ हर एक इंसान दे विच हुंदिया ने बुरे लोग का दे विचे भी ओ फीलिंग्स ने जडिया हो पन्या जान दिया सो एसी का character sketch of Nancy जेकर असान लग गया है ता वीडियो नो अगे share करो अथे like भी करो जेकर channel उपर नवे हो ता channel नो subscribe करना बिल्कुल ने पूलना सो मिल दें अगली वीडियो लेके ओ तुम तक देओ इजाज़त Thank you so much